हम सभी को पता है कि आलू को सबजियों का राजा बोला जाता है आलू सबसे आम और महत्तपूर भोजन स्त्रोतों में से एक है भारत के हर रसोई घर में आलू के बिना कोई भी व्येंजन बनना मुश्किल होता है पोश्ट तिक्ता से भरपूर होने के साथ ही यह आपकी हर इस बिमारे को ठीक करने के ख्रमता रखता है जिसे शायद महंगी दवाईयां भी ठीक ना कर सके आज के हमारे इस सेग्मेंट में हम बात करेंगे आलू के कुछ बहतरीन फाइदों की और बताएंगे कि कैसे आप आलू के इस्तमाल से कई सारे फाइदे ले सकते हैं नमस्कार मैं हूँ कुछ पांडे और आप देख रहे हैं निउस्टैमनेशन की खास पेशकर्ष सेहत नामा आमतौर पर लोगों का मानना है कि आलू खाने से वजन बढ़ता है लेकिन ये सच नहीं है इसे वजन बढ़ाया भी जा सकता है और घटाया भी जा सकता है बशर्ते आपको इसके सही इस्तमाल के बारे में पता होना चाहिए आलू में इतने पौश्टिक तत्व और गुण हैं कि इस खाद पदार्थ को कई बिमारियों के लिए औशदी के रूप में भी उपयोग में लाया जाता है आलू मीठा और गर्म तासीर का होता है यह खाने में रुची बढ़ाने के साथ सूजन कम करने में मददगार होता है इसे प्राफ्त सॉलनिन वेधना कम करने वाला और अंटी नियूरलेजिक यानि नर्फ के दर्द से राहत दिलाता है आपको शायरी पता हो लेकिन 50-200 मिलिग्राम की मात्रा में सॉलनिन का प्रेयोग करने से कंडू यानि चर्म रोग हत्म होता है आलू पचाने में भारी और मल को गाढ़ा करने वाला होता है लेकिन इसको जादा खाने से शरीर में आलस भी पैदा होता है आलू एक ऐसी सबजी है जो सस्ता भी है और पॉष्टिक गुडों से भरपूर होता है आप इससे मूँ के छालो को ठीक कर सकते हैं इसके लिए आपको आलू के भुने हुए कंड या गाट को सेवन करना होगा वहीं इससे साइन साइटिस की परेशानी को भी दूर किया जा सकता है साथी साथ इससे पुरानी खासी पर भी लगाम लगाई जा सकती है आपको जानकर हैरानी होगी लेकिन इससे ब्रेस्ट मिल्क भी पढ़ाया जा सकता है इसके लिए आपको भूने हुए आलू के कंद का सेवन तरना होगा वहीं इससे आख से जले घाव को भी ठीक किया जा सकता है इसके लिए आपको आलू के कंद को पीस कर आख से जले हुए स्थान पर लेप लगाना होगा इससे घाव और सूजन से रहात मुझती है वहीं इससे दाद, खाथ, खुझली की परिशानी को भी दूर किया जा सकता है आपको शायद ही पता हो लेकिन आप आलू से टान रिमूव कर सकते हैं इससे चेहरे के दाग धब्बे और जाईयों को कम किया जा सकता है इसके लिए आपको कच्चे आलू को पीस कर चेहरे पर लगाना होगा इससे स्किन में ग्लोव आता है और दाग धबे कम होते हैं वहीं इससे कमजोरी को भी दूर किया जा सकता है साथ ही साथ इससे गठिया का भी इलाज किया जा सकता है एक research के अनुसार आलू में starch भरपूर मात्रा में उपस्थित होता है इसलिए ये शरेर में starch की कमी को भी पूरा करने में मदद करता है ऐसे BP की समस्या को भी दूर किया जा सकता है क्योंकि इसमें मौझूद calcium potassium और magnesium की अचित मात्रा से ही इसे बढ़ हुए रख्तचाप को कम करने में मदद मिलती है तो मिलाकर आलो एक ऐसी सब्जी है जो आपकी सेहत तो बनाता ही है साथी साथ आपको हर एक बिमारी से लगने की शमता भी देता है आपको हमारी वीडियो कैसे लगी कॉमेंट सेक्शन में सब्रूर बताएं अगर आपे वीडियो फेस्बूक अदेते से लाइक और फॉलो करें और अगर आपे यूट्यूब पतेकरती चैनल को सब्सक्राब ज़रू करें नमस्कार